Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए आज के इस लेसन में हम लोग सॉल्व करेंगे mb publication के बुक से ssc CGL tier 1 2018 के क्वेश्चंस को। यह है mb publication से सेट नंबर 45, ठीक। 2017 लिखा गया है, मीन्स सेशन 2017 एग्जाम आपका 2018 में कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो ये ssc CGL tier 1 2018 के क्वेश्चंस है, हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं ईयर वाइज mb publication से, ठीक है। इसके पहले आपको 2016 के जितने भी क्वेश्चंस हैं, चाहे वो ssc CGL PT हो, ssc CGL mains हो, मेंस में 200 क्वेश्चंस होते हैं, ssc CPO PT हो, ssc CPO mains हो, इस मेंस में भी 200 क्वेश्चंस CPO mains में, ठीक है। फिर आपका CHSL PT stenographer जिसमें 100 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक। तो इन सारे एग्जाम्स या फिर अगर MTS के भी एग्जाम्स कंडक्ट हुए होंगे उस ईयर में तो उनका सॉल्यूशन भी कराया गया है। तो आप जो हैं, अगर आप प्रीवियस लेसन्स, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्यूशन कर रहे हैं, खुद से उनको अटेम्प्ट करके जो है इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप जो है यहाँ पर अच्छे से सीख सकते हैं। अगर आपको कहीं पर भी कन्फ्यूज़न होता है तो आप हमारा YouTube channel the Impetus Academy को विजिट करिए, ठीक है, और उसके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और उसमें आपको मिलेगा MB book solution 2016, MB book solution 2018, MB book solution 2019। आप जिस ईयर का भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और जिस लेसन में दिक्कत है, आप वहां पर जो है इन प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, लेसन्स को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। हाँ, ऐसा हो सकता है कि मे बी एक या दो लेसन का आपको सॉल्यूशन ना मिले, शायद हम उस पर लेसन ना बनाए हों। अगर ना बना हो और अगर आपको उसका सॉल्यूशन चाहिए होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, अगर कहीं पर कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। चलिए तो फिर सेट नंबर 45 को सॉल्यूशन करते हैं हम लोग डिटेल में। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट एंड टू के लिए डायरेक्शन कहता है कि आपको एक सेंटेंस दिया गया है, उसके चार पार्ट्स किए गए हैं। जिस पार्ट में आपको एरर लगता है आप उसे अपने आंसर के रूप में चूज़ करेंगे। अगर आपको लगता है कोई पार्ट में एरर नहीं है तो आप जाइए नो एरर वाले ऑप्शन के साथ, ठीक। Question number first, he was such a wonderful person into so many ways, ठीक। He was such a person, wonderful person, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। He was such a wonderful person into so many ways, यहाँ पर देखिए इनटू का यूज़ जो है ये गलत है। इनटू के जगह जो है हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इन का यूज़ करेंगे, यानी कि इन सो मेनी वेज, बहुत सारे तरीकों से, बहुत सारे रास्तों में वह जो है, बहुत सारे कामों में वो बहुत ही बढ़िया व्यक्ति था, ठीक है। तो इन सो मेनी वेज हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। इनटू का यूज़ यहाँ पे एरर है तो ऑप्शन सी में आपका राइट आंसर हो जाएगा। Question number 2, the magician placed the ball underneath of his hat and made a mystic sign above it, ठीक है।
The magician placed the ball, यहाँ पर देखिए प्लेस्ड का यूज़ हुआ है, यानी कि वर्ब का सेकंड फॉर्म है, यानी कि पास्ट में है। Underneath of his head and made a mystic sign above it, यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी मेड का यूज हो गया, यानी कि ये भी वर्ब का सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म हो सकता है। तो ये पूरा जो सेंटेंस है आपका पास्ट में ही है, तो इस फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर हम इसे अच्छे से पढ़ेंगे तो the magician place the ball, उसके बाद आपका यूज़ हुआ है अंडरनीथ ऑफ, ठीक। यहाँ पर देखिए अंडरनीथ प्रीपोजिशन के रूप में यूज़ होता है, ऑफ का भी यूज जो है प्रीपोजिशन के रूप में यूज़ होता है, ठीक है। तो अंडरनीथ मतलब क्या होता है, किसी चीज़ के जस्ट नीचे, किसी चीज़ के नीचे। तो अगर हम यहाँ पर पढ़ेंगे the magician placed the ball underneath his hat, यानी कि जो मैजिशियन है उसने बॉल को अपने टोपी के नीचे छिपा लिया and made a mystic sign above it, और उसके ऊपर जो है एक साइन बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अंडरनीथ का जो मतलब है यहाँ पर के नीचे हो गया, इसलिए जो यहाँ पर ऑफ का यूज़ है सुपरफ्लुअस है, यानी कि यहाँ पर ऑफ की ज़रूरत नहीं है। तो हम जाएंगे ऑप्शन बी वाले के साथ, यानी कि ऑप्शन बी में आपका एरर है। आप इस सेंटेंस में से अंडरनीथ के बाद जो ऑफ का यूज़ हुआ है आप इसे रिमूव कर दें, ठीक। क्वेश्चन नंबर 3 to 4, यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। Our nations fill in the blank into another country's war could pull us into the crisis. Options देखते हैं। इंटरवेंशन यानी कि हस्तक्षेप, इंटेंशन यानी कि इरादा, परफेक्शन यानी कि आप किसी चीज़ में एकदम परफेक्ट हैं, मतलब कि क्या है, प्रवीण है, बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है। और इन्वेंशन यानी कि आविष्कार। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, यानी कि a nation's intervention into another countries, यानी कि अगर आप अपने कंट्री को छोड़कर दूसरे कंट्रीज़ के वार में हस्तक्षेप करते हैं तो ये जो है किस में कन्वर्ट हो सकता है, एक क्राइसिस में कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका option A. Question number 4, as a fitness fill in the blank Deepti is always preaching to her friends about the importance of working out. Option देखते हैं। इंथुआइज्म, इसका मतलब होता है उत्साह, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद है इंथुआस्टिक यानी कि एक उत्साही व्यक्ति, ठीक है। इंथुआस्टिक इसका मतलब होता है उत्साही, और यहाँ पर इंथुआस्टिकली यानी कि आपका हो गया उत्साह से भरा। तो यहाँ पर जो है सभी का अर्थ हुआ उत्साह, ठीक। लेकिन यहाँ पर चूंकि हम देखना है कि यहाँ पर बात किस फॉर्म में हो रहा है, यहाँ पे आपको नाउन की ज़रूरत है, एडजेक्टिव की ज़रूरत है, एडवर्ब की ज़रूरत है। ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। जो हमारा टेलीग्राम चैनल है the impetus academy, description में उसका लिंक है, आप चाहें तो वहाँ पर जाइए। लगभग 10 से 15 दिन पहले का अगर आप स्क्रॉल कर कर देखेंगे तो आईबी के लिए जो है हम आपको इस तरह का बताए हैं, एडजेक्टिव और एडवर्ब में क्या अंतर है, नाउन में क्या अंतर है, या वर्ब हम लोग कैसे पहचानते हैं, हम लोग ऑलरेडी बहुत सारे लेसन्स में इसे समझ चुके हैं। तो यहाँ पर हम जाएंगे ऑप्शन बी इंथुआस्टिक, यानी कि एक एज अ फिटनेस इंथुसियास्टिक यानी कि एक फिटनेस उत्साही व्यक्ति होने के कारण जो है दीप्ति ऑलवेज प्रीच करती है, मतलब अपने फ्रेंड्स को बोलती है कि आप भी वर्किंग आउट पर ध्यान दें, यानी कि उसके महत्व को वो हमेशा बताती हैं क्योंकि वो एक फिटनेस उत्साह मतलब फिटनेस वाली व्यक्ति हैं, मतलब उस उसमें उनको जोश मिलता है फिटनेस से, वर्किंग आउट से, ठीक। तो यहाँ पर ये पूरा बेसिकली इसका अर्थ हुआ। क्वेश्चन नंबर फाइव टू सिक्स, यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है, यानी कि सिमिलर यानी कि पर्यायवाची शब्द। फोनेटिक का इसका मतलब होता है ध्वनि संबंधी, क्या होता है? ध्वनि संबंधी, ठीक। ऑप्शंस देखते हैं, म्यूट यानी कि गूंगा, शांत, मूक, रेटिसेंट यानी कि अल्पभाषी, बहुत ही कम बोलता है, साइलेंट यानी कि मूक, स्पोकन यानी कि बोलचाल बोलने वाला। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है, क्योंकि हमें बताना है सिनोनिम, इसलिए जो है यहाँ पर देखिए फोनेटिक मतलब ध्वनि संबंधी और स्पोकन मतलब ही बोले जाने वाला। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। Question number six, to astound, astound मतलब क्या होता है? हक्का बक्का हो जाना। क्या होता है? हक्का बक्का हो जाना, यानी कि आप जो है एकदम पूरे कंफ्यूज हो गए, ठीक है। तो अगर हम ऑप्शंस को देखेंगे, बिविल्डर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप जो है एकदम उलझन में पड़ गए हैं, हक्के बक्के हो गए। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, ट्रैंक्विल यानी कि शांत होना, प्लेसिड यानी कि शांत, सीरीन यानी कि शांत। तो यहाँ पर देखिए तीनों जो है ऑप्शन बी, डी और ऑप्शन सी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एसएससी में बहुत बार ये जो है सिनोनिम एंटोनिम OWS के रूप में पूछे गए हैं, तो आप इनको ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी ऐसे सारे ऑप्शन जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन टू एट, यहाँ पर आपको अपोजिट यानी कि एंटोनिम बताना है डिसडेन का। डिसडेन मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है घृणा, ठीक। ऑप्शन देखते हैं, एंटीपैथी यानी कि तिरस्कार, एडमायरेशन यानी कि प्रशंसा, डेरिजन मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है उपहास, किसी का मजाक उड़ाना, स्कॉर्न यानी कि डांटना या फिर तिरस्कार भी होता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। एक तरफ आप किसी का तिरस्कार कर रहे हैं और एक तरफ किसी का प्रशंसा कर रहे हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट, कैनोनिकल, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप जो है एकदम धर्म वैधानिक व्यक्ति हैं, मतलब कि आप एकदम किसी एक परंपरा पर चलने वाले व्यक्ति हैं, ठीक है। ऑप्शंस देखते हैं, अप्रूव्ड, अप्रूव्ड मतलब कि आपको स्वीकृति मिल गई, मंजूरी मिल गई। ऑफिशियल यानी कि ऑफिशियल मतलब आपका क्या हो गया? ऑफिशियल मतलब हो गया कि आधिकारिक। सैंक्शन यानी कि स्वीकृति मिल जाना, मंजूरी मिल जाना। अनऑर्थोडॉक्स यानी कि अपरंपरावादी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका ऑप्शन डी एंटोनिम के रूप में, यानी क्योंकि हमें यहाँ पे विपरीत बताना है। Question number nine to ten, यहाँ पे आपको ईडियम का अर्थ बताना है। इट गोज विदाउट सेइंग, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पूर्णतः स्पष्ट होना। क्या होता है? स्पष्ट होना किसी चीज़ का। ऑप्शन देखते हैं, to silently bear the injustice, bear मतलब होता है सहना, अगर इसका अर्थ वर्ब के रूप में यूज हो तो इसका मतलब हो जाता है सहना, ठीक है। द इनजस्टिस यानी कि आप जो है चुपचाप, इनजस्टिस, इनजस्टिस मतलब हो गया अन्याय, आप अन्याय को चुपचाप सह रहे हैं। Option A eliminate. Option B आपका something which is implied to be obvious, यानी कि जो चीज़ जो है बहुत ही स्पष्ट है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। There is no point in doing something after you told to do it, अगर आप आपको कुछ कहा जाता है आप वो नहीं करते हैं तो वो न कहने के बराबर ही है। Break long relationship with someone, यानी कि आप जो है एक लंबे रिलेशनशिप को तोड़ दिया किसी से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। Question number ten, to let someone off, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि to not punish, to not punish a person who has done something wrong, यानी कि आपने कि, किसी व्यक्ति ने मतलब जो है कोई गलती किया और आपने जो है उसे पनिश नहीं किया, यानी कि आपने उसे छोड़ दिया वैसे ही, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, टू let someone fall, यानी कि आपने किसी को गिरने दिया। To leave someone in his present state, यानी कि आप जो है उसे उसके अभी की स्थिति में छोड़ दिए जैसे तैसे। To release someone from blame, यानी कि आपने जो है उसके ब्लेम रहते हुए भी आपने उसको छोड़ दिया, ठीक है, आपने उसको पनिश नहीं किया, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। टू रिफ्यूज टू आंसर, यानी कि आपने जवाब देने से मना कर दिया। क्वेश्चन नंबर इलेवन टू ट्वेल्व, यहाँ पे आपको लगता है कि ब्रैकेट वाले पार्ट में अगर कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो गिवन ऑप्शंस आपके पास चार हैं, उसे करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, maybe they has had a fight. Option देखते हैं, were had, were having, we were having, no improvement. तो देखिए दे, उसके बाद आपका क्या है, तो दे चूंकि आपका एक जो है प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब भी प्लूरल यूज करेंगे, तो ऑप्शन बी और ऑप्शन डी तो आपका एलिमिनेट हो जाएगा। अब बच रहा है वेयर हैड और वेयर हैविंग। तो अगर हम इस तरह के सेंटेंसेस को देखेंगे, मे बी, एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि मे बी जब भी हो तो वहाँ पर आपको ज़्यादातर जो वर्ब है वो आपको यहाँ पे ऑप्शन वर्ब के फोर्थ फॉर्म को, जैसे कि हम लोग जब भी जो है कोई अनुमान लगाते हैं या सोचते हैं कि मे बी ऐसा काश ऐसा हो सकता है कि वो लोग लड़ रहे होंगे, ठीक है, या फिर काश ऐसा हो सकता है कि आज बारिश होगी तो it may have been raining, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको सेंटेंसेस को देखने को मिले तो आप हमेशा वर्ब के फोर्थ फॉर्म यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी के साथ जाएंगे। Question number twelve, we would not want them to think we doing anything immoral, यानी कि हम लोग उन्हें ऐसा नहीं सोचने देना चाहते हैं कि हम लोग कुछ अनैतिक चीज़ कर रहे हैं। इमोरल यानी कि अनैतिक, यानी कि जो अच्छा ना हो, ठीक। ऑप्शन देखते हैं, was doing, were doing, done, no improvement. यहाँ पर देखिए वी वुड नॉट है, यानी कि ये आपका पास्ट फॉर्म को दर्शा रहा है, विल का पास्ट फॉर्म जो है वुड होता है, ठीक। तो यहाँ पर हम भी जो है हम लोग पास्ट में ही कंप्लीट करेंगे। ऑप्शन देखते हैं, वाज, यहाँ पर चूंकि आपका सब्जेक्ट we है तो वाज तो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल। यहाँ पे एक ऑप्शन है बी वेयर डूइंग और यहाँ पर है डन, यहाँ पे आपको जो है एक करेक्ट ग्रामेटिकल सेंटेंस नहीं दिया गया है और ऑप्शन डी भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका option B, we were doing anything immoral, ठीक। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन टू फोर्टीन, यहाँ पे आपको ओ डब्ल्यू एस यानी कि One Word Substitution का अर्थ बताना है। एक्सेसिवली लेंदी स्पीच यानी कि कोई ऐसा चीज जो स्पीच जो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो, यानी कि लंबा भाषण, उसे क्या कहा जाता है। ऑप्शन देखते हैं, कंसीजन यानी कि संक्षिप्त, वर्बिएज यानी कि शब्दांबर यानी कि शब्दों का बड़ा आडंबर आपने बना दिया, एकदम बहुत ही बड़ा स्पीच बोल दिया, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। कर्ट यानी कि रूखा या फिर संक्षिप्त करना होता है, और संक्षिप्त मतलब भी होता है संक्षिप्त करना। तो इन तीनों का अर्थ जो है option option A, option C और ऑप्शन डी तीनों का अर्थ होता है संक्षिप्त। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। Question fourteen, an ornamented staff carried by rulers on ceremonial occasions as a symbol of sovereignty, यानी कि संप्रभुता को दिखाने के लिए यहाँ पर अब जो है एक बढ़िया सा जो है क्या बनाया गया है, आ, मतलब आप कह सकते हैं कि वहाँ पे सेरेमोनियल ओकेजन्स होते हैं, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है। ऑप्शंस देखते हैं। स्पेक्टिकल, इसका मतलब होता है चश्मा लगाना, ठीक है, मतलब चश्मा भी हो सकता है, या फिर इसका मतलब होता है तमाशा, ठीक है। रिसेप्टेबल, इसका मतलब क्या होता है, रिसेप्टेबल मतलब होता है आपका कि आपके पास कोई बंदूक है, सॉरी संदूक है, बक्सा है, कोई पात्र है जिसमें आप कुछ चीज़ रखते हैं। स्पेक्टिकल यानी कि प्रभुत्व, यहाँ पर देखिए सोवरेनिटी का यूज़ हुआ है, हम इसके साथ जाएंगे ऑप्शन सी यानी कि प्रभुत्व के साथ। ज़ेफर यानी कि हल्की हवा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन टू सिक्सटीन यहाँ पे आपको करेक्ट स्पेल को चूज करना है। कंट्यूजन यहाँ पर लिखा गया है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में। कंट्यूजन मतलब क्या होता है, कुचलन, किसी चीज़ को कुचलना, ठीक है, कुचलन। अब यहाँ पर देखिए जो कंट्यूशन का जो करेक्ट स्पेल है वो है आपका option A, C O N C O N T U S I O N, contusion यानी कि कुचलन, किसी चीज़ को कुचलना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है सिटमीटर्स, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि आपने जो है आ, कोई टेढ़ी तलवार रखी हुई है, ठीक है, तो इसका जो राइट अर्थ हो गया, मतलब इस वर्ड का इसका जो अर्थ हो गया वो हो गया आपका टेढ़ी तलवार। क्या होता है, टेढ़ी तलवार, ठीक, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन टू एटीन, यहाँ पे आपको सेंटेंस अरेंज करना है, चारों सेंटेंस दिए गए हैं और आपको अरेंज करना है। इसके लिए सबसे पहले आपको एक सब्जेक्ट निकालना होता है कि आखिर किस चीज़ पर बात हो रहा है, आखिर हमारा थीम क्या है, ठीक है। उसके बाद आप उसे जो है कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पर सेवनटीन थ्री टाइम्स दिस वाज, देखिए आपको एक सेंटेंस दिया गया है ऑलरेडी, ठीक है। सेंटेंस अरेंजमेंट में हम लोगों ने क्या सीखा है, चारों सेंटेंसेस को पढ़ेंगे, उसके बाद उसमें से एक सब्जेक्ट निकाल लेंगे। हमारा सबसे टफ काम होता है एक सब्जेक्ट को पहचानना कि आखिर हम किस चीज़ पर बात करेंगे, यानी कि बात किस पर हुआ है और उससे फिर हमें उससे कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर आपको ऑलरेडी एक सेंटेंस दिया गया है कि थ्री टाइम्स दिस वाज, यानी कि तीन बार जो है यह, उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है। तो दिस वाज, यहाँ पे एक हेल्पिंग वर्ब दिया गया है ऑलरेडी वाज, ठीक। तो इसके बाद आपको एक मेन वर्ब की ज़रूरत है। तो मेन वर्ब जो है आपको यहाँ पर एक तो शुक हो सकता है या फिर रिपीटेड हो सकता है, ठीक, यही आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर आप सुख को लेते हैं तो shook with the noise that can, लेकिन अगर आप लेते हैं three times this was repeated, यानी कि तीन बार जो है इस बात को दोहराया गया है, एंड इस टाइम द अर्थ शुक विथ द नॉइज, यानी कि हर बार ये दोहराया गया है और हर बार ये सुना गया है कि जो जब पृथ्वी हिला तो वहाँ पर आवाज़ हुई that can only be compare to the deepest notes of thunder, जिसे हम लोग थंडर के सबसे गहराई वाले पार्ट के रूप में उसे जो है कंपेयर कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। Question number eighteen, the causes and there, ये आपके लिए क्वेश्चन है, आप इसे प्रैक्टिस करिए। हम दो दिन से आपको रेगुलर बोल रहे हैं कि आप इस पर प्रैक्टिस करिए। आप इसे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्वेश्चन जो है, हम एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ देते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, आप कमेंट नहीं कर रहे। It means कि या तो आप कमेंट करना नहीं चाह रहे हैं या फिर यहाँ तक आप लोग लेसन को कंप्लीट देख नहीं रहे हैं, ठीक है। तो जो देख रहे हैं वो प्लीज़ आप लोग जो है कमेंट करिए, इससे जो है क्या होगा कि आपके आपको ही बेनिफिट होगा, ठीक है, इससे आपको ही बेनिफिट होगा, किसी और को बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि आप जितना प्रैक्टिस करिएगा उतना आप बेहतर वहाँ पे एग्ज़ाम में भी करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप पहले घर पे करिए, उसके बाद एग्ज़ाम में, ठीक है। तो डायरेक्ट आप एग्ज़ाम में जाकर प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो घर पे जितना ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करिए। अगर आपको इसका Pdf चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है, the impetus academy, ठीक है। आप वहाँ पर जाइए और इस Pdf को डाउनलोड करिए। हम लेसन अपलोड करने के बाद ही जो है लेसन जो है Pdf इसका शेयर कर देते हैं, ठीक है। नाइनटीन देखते हैं, यहाँ पे आपको एक्टिव पैसिव वॉइस बताना है। Sunita will bake two dozen cupcakes for the bake sale. यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट प्लस विल या सेल का यूज़ हुआ, यानी कि फ्यूचर इंडेफिनिट है, ठीक है। तो जब हम इसे आ, ये आपका पैसिव वॉइस में बनाएंगे तो विल या शैल प्लस बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट बनता है, ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। यही होता है आपका पैसिव वॉइस में। तो यहाँ पर जो है आपका ऑब्जेक्ट क्या बन जाएगा, द बेक सेल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए for the bake sale two dozen cookies will be baked by Sunita. यहाँ पर देखिए will be आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बाकी ऑप्शंस को अगर हम देख लेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका यूज़ हुआ है एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए डन का यूज़ हुआ है, जबकि आपका जो वर्ब है यहाँ पे बेक है, तो वेक का वेक्ड होना चाहिए और यहाँ पर इसका यूज़, तो ये भी एलिमिनेट, राइट आंसर आपका option A. Question number twenty, यहाँ पे आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच यानी कि नारेशन बनाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले सेंटेंस को पढ़िए। My mother said to my father I am very busy now. यहाँ पर देखिए सेड है यानी कि ये पास्ट में है, तो इस जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला पार्ट है आप इसे भी पास्ट में चेंज कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें और ध्यान देनी होती हैं, जैसे कि टुडे का द सेम डे, टुमारो का द नेक्स्ट डे, येस्टरडे का द प्रीवियस डे, नाउ का देन, इस तरह से जो दिस का दैट, इस तरह से आपको जो है कुछ चीज़ों को चेंज करना होता है। तो अगर आपको दिक्कत है नारेशन में तो हमारे टेलीग्राम चैनल वहाँ पर आप जाइए और वहाँ the impetus academy डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ पर जाइए और वहाँ पे सर्च आइकन में आप सर्च करेंगे नारेशन, ठीक है। तो नारेशन के नाम से आपको एक Pdf मिलेगा, उस Pdf को पढ़ लीजिए, आपके सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम आते हैं ऑप्शंस पे। तो यहाँ पर जो है आई I am, तो आई के साथ आपको क्या यूज़ करना है, वास का यूज़ करना है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर अगर आप ऑप्शंस को डायरेक्ट देखेंगे My mother said to my father I was very busy now, यानी कि कौन कर रही है, मेरी माँ, कि मैं अभी बहुत बिजी हूँ। तो my mother told my father that she was very busy then, ठीक। तो यहाँ पर देखिए नाउ को नाउ का छोड़ दिया गया, यहाँ पर देन का यूज़ तो हुआ है लेकिन यहाँ पर इस का यूज है, चूँकि अभी हम लोगों ने क्या सीखा कि इस पार्ट को भी जो है हम लोग यहाँ पर पास्ट में ही चेंज कर देंगे, ठीक है। मतलब इस वाले पार्ट को ध्यान रखना, अगर ये पास्ट में है तो इन्वर्टेड कोमा के अंदर वाला पार्ट भी हम पास्ट में चेंज करेंगे, अगर ये प्रेजेंट में है तो इस वाले पार्ट को भी हम प्रेजेंट में ही रखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर चूंकि हम देख रहे हैं कि पास्ट में है तो ऑप्शन बी भी आपका एलिमिनेट और ऑप्शन डी आपका है, यहाँ पर देखिए I was very busy now, यहाँ पर ये भी गलत है क्योंकि नाउ को हम लोग चेंज कर देते हैं देन में, ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty one to twenty five, यहाँ पर आपको पैसेज बनाना है और उसे कंप्लीट करना है सेंटेंस को, ठीक। चलिए पढ़ते हैं। This was enough fill in the blank the book store owner turned librarian. This was enough, अब इनफ के साथ आपको जो है प्रीपोजिशन क्या यूज़ करना होता है, तो इनफ के साथ आपको प्रीपोजिशन यूज़ करना होता है for. This is enough for the book store owner turned librarian Hussain, यानी कि यह काफ़ी था कि हुसैन नामक जो व्यक्ति हैं वो लाइब्रेरियन बन गए हैं। पहले जो है वो बुक स्टोर में काम करते थे, ठीक है, मतलब कि उनका एक बुक स्टोर था अपना, लेकिन अब जो है वो क्या हो गए हैं, एक लाइब्रेरियन बन गए हैं, ठीक है। To assess its valuable content, यानी कि अपने जो मूल्यवान चीज़ें हैं, जो वस्तुएं हैं, उनको असेस करने के लिए। The preface of the book read, जो प्रीफेस है यानी कि जो प्राकथन है, मतलब बुक का फर्स्ट पेज, रीड पेंटर्स। अब यहाँ पर देखिए आपका जो है सब्जेक्ट है ये प्लूरल है, पेंटर्स, तो भर भी प्लूरल अगर हम यूज़ करेंगे तो यहाँ पर देखिए has eliminate, has had eliminate, यहाँ पर to have eliminate, right answer आपका ऑप्शन सी। तो painters have technical knowledge to paint, यानी कि पेंटर्स के पास जो होता है एक टेक्निकल नॉलेज होता है कि पेंट कैसे करें, but lack of understand nature, but lack to understand nature, यानी कि लेकिन उनके पास जो है नेचर को समझने की कमी होती है, मतलब लैक होता है, अभाव होता है, ठीक। Hence they fail to create a masterpiece, चूँकि वो जो है एक मास्टरपीस बनाने में फेल हो जाते हैं, पॉइंट्स आउट हुसैन, यानी कि हुसैन कहते हैं कि जो पेंटर्स होते हैं उनके पास एक टेक्निकल पॉइंट तो होता ही है, टेक्निकल नॉलेज होता है कि उन्हें पेंट कैसे करना होता है, लेकिन कुछ नेचुरल मतलब जो होता है कनेक्शन उन्हें नहीं मिल पाता, इसलिए वो जो है एक मास्टरपीस क्रिएट करने में असफल हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं, ठीक, ऐसा हुसैन बोलते हैं। Adding all I adding all I learned in my life, यानी कि मैंने अपनी ज़िंदगी से जो भी सीखा, is about books and from box books, यानी कि जो भी है वो किताब, मैंने जो सीखा किताब है और किताबों से ही मैंने सीखा है सारी चीज़ों को। The grand library at the place, यहाँ पर देखिए पैलेस का यूज़ हुआ यानी कि किसी जगह, इसलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एट का। At the place is a cache of knowledge, यानी कि वह जो है एक ज्ञान का संग्रह है, जहाँ पर मैंने लाइब्रेरी अपनी बनाई है वो एक ज्ञान का संग्रह। ऐसे भी लाइब्रेरी में पूरा ज्ञान की ही बातें होती हैं, अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं तो जाएंगे लाइब्रेरी, शांतिपूर्वक पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, अपना नॉलेज गेन करेंगे वहाँ पर पढ़कर, फिर शांति से जो है अपने घर आ जाएंगे, ठीक है। तो लाइब्रेरी जाने का मकसद ही होता है आप आराम से शांति से पढ़ें, ठीक। तो ये है इस पैसेज का अर्थ और ये हुआ पूरा डिटेल में सेट नंबर 45 का भी सॉल्यूशन। आई होप आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो समझाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि और लोग जो है इसे देखें, समझे, सीखें और हमारे साथ जुड़ें। अगर आप नए हैं चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं इस लेसन को, अगर आपने कंप्लीट देख लिया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी जरूर करिएगा। और हमारे Telegram channel the impetus academy, वहाँ पे आपको जो है आईबी का एग्जाम होने वाला है फरवरी के थर्ड वीक में, 18 से 21 फरवरी का शायद डेट दिया गया है, ठीक। तो उसके लिए जो है आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जा रहा है Pdf फॉर्म में, ओके। आइटम्स जो है Pdf फॉर्म्स में प्रोवाइड किए जा रहे हैं, OWS आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक। और कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस जो है पिक के रूप में भी शेयर आपको किए जा रहे हैं, ठीक। तो उन्हें ज़रूर आप लोग डाउनलोड करके पढ़ते रहिए, याद करते रहिए, सीखते रहिए, समझते रहिए। अगर कहीं पर कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल है उसके डिस्कशन ग्रुप में भी आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम लोग आगे के लेसन्स में। Thank you.